मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए ना शादियों में जो खाया जाता है, जिस, जैसे ऐसे हल, गाजर का हलवा लेकर आई हूँ। इसको न कसना है, न दूध में पकाना है, इसको काट करके और कुकर में पकाऊंगे आज। आप देखना। तो ये देखिए, मैंने कुछ गाजर लिया था, उसको धो लिया था, धो करके अब इसको छील रही हूँ। जैसे आलू छीलते हैं ना, उसे छील दिया, क्यों गाजर गंदा था तो इसे छील देंगे ना तो साफ़ हो जाएगा। ये देखो आप। तो रेसिपी तो बना रहे हैं, शुरू कर रहे हैं, पर आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग नानी दादी के चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें अपना साथ दीजिए, हमें आपके साथ लोगों की ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप लोग साथ दीजिए हमें। नानी दादी के चैनल में आप लोगों का स्वागत है। चलिए देखिए, वो हमारा गाजर छिल गया, अब इसको काट लेंगे। कसना नहीं है गाजर को, काटना है आज ऐसे छोटे छोटे टुकड़े में। काटने के बाद ना ये सारा कट जाएगा। देखो आप, ये सारा काट दिया हमने। अब काटने के बाद क्या करूँगी, एक कुकर ली हूँ, कुकर में इसको डाल दूँगी। ये कढ़ाई में नहीं बनेगा, कुकर में डालेगा। कुकर में डाल दिया और अब इसमें मैं थोड़ा चीनी डालूँगी अपने स्वाद के हिसाब से। देखिए, आधा कटोरी चीनी ना इसमें डाल दिया हमने, और थोड़ा से दो चम्मच पानी, क्योंकि जल जाएगा नहीं तो। अब इसके बाद इसको गैस पर रख देंगे उबलने के लिए। ये दो तीन सीटी आएगा, एक सीटी आएगा तो धीमा कर देंगे, उसके बाद पाँच मिनट पकने देंगे, मतलब दो तीन सीटी आ जाएगा पाँच मिनट करने के बाद भी। तो आप ये देखो, वो गाजर तो हमारा उबल रहा है, पक रहा है। अब इधर हमने ना कढ़ाई पर ये खोया जैसे बना रही हूँ, दूध को ना गाढ़ा कर रही हूँ मैं। ये थोड़ा दूध गाढ़ा हो जाएगा ना तो उसमें गाजर में तो हमने दूध डाला नहीं है, तो ऐसे ही थोड़ा दूध हो जाएगा। वो खोया बन गया मेरा, इधर गाजर उबल गया। अब खोया को निकाल करके ना उसी कढ़ाई में मैंने उसको गाजर को डाल दिया। ये देखो आप, अरे थोड़ा खोया था ना वो भी इसमें मिल जाएगा, अब मिल करके अच्छा लगेगा। अब इसमें थोड़ा दूध डालूंगी मैं, खोया तो है ही इसमें, गाजर में मिल ही रहा है, चीनी है ही, चीनी में पका हुआ है गाजर। अब इसमें थोड़ा सा दूध डाल दूँगी, थोड़ा ही डालूँगी, ज़्यादा नहीं, एक कप के लगभग दूध है ये। अब मैंने डाल दिया इसमें। अब इसको देखो भुन गया ना अच्छी तरह से, दूध में पक गया और चीनी वूनी सब पक गया, अच्छी तरह से हो गया, ये मिक्स हो गया सारा। अब इसको क्या करेंगे, इसमें ना एक छोटा चम्मच घी डालूंगी, इसलिए क्योंकि घी डालने से ना थोड़ा हलवे पर शाइनिंग आ जाता है। और पहले से तो घी पड़ा नहीं है, थोड़ा बहुत तो घी गाजर मतलब हलवे में पड़ता है, तो एक छोटा चम्मच हमने इसमें घी डाल दिया। और अब इसमें एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल दिया, छोटा चम्मच ना इलायची पाउडर उसको भी डाल दिया। अब ये अच्छी तरह मिला दिया। अब ये मिल गया। ये ड्राई फ्रूट है, मैंने इसको ग्राइंड करके रखा था, वो हमने डाल दिया इसमें।
अब देखो आप ये मिल गया सारा। अब इसमें इसको मैं निकाल दूँगी थाली में। थाली में निकालूँगी, एक कटोरी में निकालूँगी खाने के लिए। अभी खाएँगे हम तो इसलिए कटोरी में निकाल देती हूँ खाने के लिए, या थाली में रख देती हूँ, बाद में खाएँगे। तो ये देखिए हमारा गाजर का हलवा तो बन गया, शादियों वाला गाजर का हलवा। शादियों में ऐसे ही बनाते हैं, बिल्कुल वही टेस्ट आएगा आपको। तो आप भी बनाइए और खाइए और हमें बताइए कि आपको कैसा लगा। अच्छा लगेगा, बहुत आसान तरीका है, कोई मेहनत नहीं, कुछ नहीं, फटाफट कुकर में बन जाता है आराम से। ये देखिए जो खोया हमने बना कर रखा था ना गाढ़ा दूध करके, वो मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। दोनों, एक थाली में भी और इस कटोरी में भी डालूँगी इसको। खाएंगे ना तो उस समय थोड़ा अच्छा लगेगा। ऐसे इसके साथ साथ ना लेकर हलवा खाएंगे खोए के साथ साथ, ठीक है। ये देखिए आप देख रहे हैं आप, तो आप भी इसे बनाइए, बहुत आसान है बनाना। और हमें अपना शेयर करिए अनुभव, कैसे बना आपका टेस्ट, अच्छा लगेगा। आप अपना टेस्ट हमें बताइए। शादियों जैसा लगा ना हलवा? हाँ लगेगा, बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। इसके ऊपर ड्राई फ्रूट डाल दे रही हूँ ऊपर से, ठीक है। तो आप भी ऐसे डालिए। और आप लोग अपना हमें खाना शेयर करिए ना, आप लोग क्या क्या खाते हैं, कैसे कैसे खाते हैं, आप लोग बताइए, हम उसे आगे बनाएंगे, बताएंगे। प्लीज़ आप लोग हमें कमेंट करिए कि क्या क्या होता है, कैसा हमारा रेसिपी है, कमेंट करके बताइए हमें। और जो आगे चीज़ उसको बताइए क्या करें कैसे, ठीक है। तो आप लोग हमें बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए। अच्छा, चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।